Hi friends, first of March को Mahashivratri का त्यौहार है, ठीक है। अब ये Mahashivratri जो है इसको हम Law of attraction में किस तरह से इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं, Mahashivratri से रिलेटेड पूजा विधि या फिर आ, कथा, ये सब चीज़ें मैं ज्ञान 24 के चैनल पर डाल दूंगी, वहाँ पे जाके देख लीजिएगा। लेकिन अभी फ़िलहाल अभी से लेकर के पूरे एक तारीख तक जितने भी दिन बचे हुए हैं, इन दिनों में हम क्या कर सकते हैं कि हमें वो अट्रैक्शन पावर्स मिल जाए कि हम भी जिस तरह से शिव पार्वती की शादी मुश्किलों से हुई थी, हम सब जानते हैं कि पहले जब सती के साथ शादी हुई शिव की, तभी भी बहुत अड़चने आई, ठीक है। और फिर जब पार्वती माँ के साथ शादी हुई, विवाह हुआ, तो पार्वती माँ ने भी बहुत तप किया, बहुत व्रत रखे, तब जा कर के वन में जाके उन्होंने व्रत रखा, तब जाके उनकी शादी हुई, विवाह हुआ। और फिर ऐसा विवाह हुआ कि शिव पार्वती का नाम एक साथ लिया जाने लगा और फिर शिव पार्वती की महिमा अपरंपार है, ठीक है। सो अब इनकी ये जो विवाह की चीज़ें हैं, पहला विवाह दूसरा विवाह, दोनों थी माता पार्वती ही, उन्हीं का रूप था, उन्हीं का पुनर्जन्म ये पार्वती रूप था। तो विवाह दो बार हो या एक बार हुआ, एक ही के साथ, सबसे पहली बात। तो ये जो स्ट्रेंथ वाली चीज़ है, ये जो इतना गहरा प्यार था, इतना स्ट्रांग प्यार था, पहला वो, दूसरा इनके विवाह की Success कि इतनी मुसीबतों के बाद भी इनका विवाह हुआ। भगवान थे, देवी देवता थे, लेकिन फिर भी देखिए मुसीबतें आती हैं और भगवान को भी उससे पार करके यस अपनी अपनी मंजिल मिलती है। तो इस चीज़ को आप लोग Law of attraction में जितने भी कपल्स हैं जो शादी मैनिफेस्ट करने में लगे हुए हैं, जो भी you know प्यार करने वाले जितने भी स्पेसिफिक पर्सन को मैनिफेस्ट कर रहे हैं, वो सब इन इस चीज़ को ज़रूर कीजिएगा अभी से लेके पूरे एक मार्च तक। और एक मार्च को तो करना ही करना है। मेरा सिर्फ ये सजेशन है कि आप लोग शिव और पार्वती दोनों की शादी कैसे हुई थी उसकी कथा आपको गूगल से मिल जाएगा, ठीक है, या तो फिर मैं वो कथा लिखे हुए शब्दों में बताते हुए ज्ञान 24 वाले चैनल पे डाल दूंगी, वहाँ से आप कहीं से भी दोनों कथाओं को लिख लीजिए। अगर आपके पास कोई बुक अवेलेबल है घर में जहाँ पे वो कथा है, दोनों विवाह की कथाएं हैं, मैं चाहती हूँ कि वो कथा आप कभी भी सुबह दोपहर शाम कभी भी सारे दिन में थोड़ा सा अच्छे से फ्रेशन अप होकर के, क्योंकि हम सब देवी देवता से जब कनेक्ट होते हैं तो हमें पूरे बॉडी माइंड सोल को क्लीन रखना चाहिए, ठीक है। सो अपनी सोच को अच्छे से प्योर रखते हुए, बॉडी को प्योर रखते हुए आप उन कथाओं को पढ़िए, ओके। उनकी शादी से रिलेटेड जो Success है कि किस तरह से लास्ट में शादी हो गई, ओके, या फिर जो स्ट्रगल आया था उससे वो कैसे निकले बाहर, ये चीज़ जब आप पढ़ोगे और सोचो कि डिवाइन पावर की शादी जब आप पढ़ोगे तो उस शादी को आप Attract करोगे और उनकी ये ब्लेसिंग्स, वैसे भी इन कथाओं में मान्यता होती है कि जब हम कथाएं पढ़ते हैं, देवी देवताओं की कथाएं पढ़ते हैं, तो क्या होता है, उसकी पावर्स हम Attract करते हैं और उन कथाओं को पढ़ने के बाद आप जब उससे वो पावर Attract करते हैं तो आपकी भी विशेष फुलफिल होते हैं। विवाह संबंधी जो भी चीज़ें हैं, मतलब शादी वाली चीज़ें जो मैनिफेस्ट कर रहे हैं आप लोग, Marriage मैनिफेस्ट कर रहे हो, जो भी हर्डल्स आ रही हैं, प्रॉब्लम्स आ रही हैं, आप उनको भी खत्म होते हुए देखोगे। क्यों? क्योंकि बेसिकली हम जो पढ़ते हैं वो Attract करते हैं, राइट। आप यहाँ पे अभी डिवाइन पावर्स की सक्सेसफुल Marriage पढ़ने जा रहे हो कि कैसे हुई, इतनी प्रॉब्लम्स के बाद, इतनी हर्डल्स के बाद भी हो गई, ओके, और हुई, और वो प्यार, वो जो गहरा प्यार है दोनों का, उस वो जो गहराई वाला प्यार हमें Attract करना है, तो ये बहुत ज़रूरी है, बहुत सिंपल है, कुछ नहीं, आप लोग बस कथाएं डाउनलोड कर लीजिए, गूगल से ले लीजिए, मेरे चैनल पे मैं डाल दूंगी, वहाँ से ले लीजिए, लेकिन वो कथाएं, वो स्टोरीज़, वो जो उनकी शादी से रिलेटेड स्टोरीज़ हैं, वो आपको पढ़नी है। आप कभी भी पढ़िए, रात में सोने से पहले पढ़ के सोइए, सबसे बेस्ट है, क्योंकि सबकॉन्शियस माइंड जैसे ही आप सोने वाले होते हो एक्टिव हो जाता है, ओके। तो जब आप कोई चीज़ की Success पढ़ के सो रहे हो, वही Success आप भी Attract करोगे अपने अपने Relationship में, शादी में, हर जगह, ओके। सो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी से आज से करना शुरू कर दीजिए। और एक तारीख को, एक मार्च को, तो जब आप शिवरात्रि करोगे, व्रत रखोगे, पूजा करोगे, उस दिन तो आप पढ़ोगे ही इसको, इन कथाओं को पढ़ना ही है उस दिन, ठीक है। लेकिन फिर फिलहाल क्योंकि हम उस डेट के पास आ रहे हैं जब शिवरात्रि है, Mahashivratri है, तो बहुत सारी चीज़ें, एनर्जीज एक्टिव होनी शुरू हो जाती हैं। तो जब आप भी अपनी अपनी एनर्जीज में इन सब चीज़ों को Attract करना शुरू करोगे, सब कुछ सच होने लगेगा। So that's all guys, thank you so much, God bless you all, stay positive, stay safe.